नमस्कार, जय हिंद। मैं हूं शशांक लखेरा। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तियानमेन प्रोटेस्ट के बारे में। रिसेंटली आपने आर्टिकल पढ़े होंगे कि Hong Kong ने जो है यहाँ पे प्रोटेस्ट पे बैन लगा दिए हैं। तियानमेन जो जगह है वहाँ पे एक नरसंहार हुआ था, वहाँ पे एक मैसेकेयर हुआ था, हज़ारों लोगों की जान गई थी। और इसी को लेके chinese पीपल जो है हर साल उनको कमरेट करते हैं, उनको जो है यहाँ पर श्रद्धांजलि देते हैं। पूरे Hong Kong में कहीं भी जो है रैली आप नहीं निकाल सकते। देखो, Hong Kong वैसे ही जो है चाइना के अंडर में है। Hong Kong में आपको चाइना की पुलिस देखने को मिलेगी। इनफैक्ट कुछ समय पहले तो ये भी हुआ था कि चाइना ने ये कहा था कि Hong Kong के जो लोग हैं उनको हम यहाँ से अरेस्ट करेंगे और चाइना लेके जाएंगे। तो Hong Kong में बहुत ही ह्यूज प्रोटेस्ट खड़े हो गए थे। तो क्या है ये Tiananmen Massacre, उस सब के बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। लेकिन उसके पहले मैं चाहता हूँ कि एक बार आप लोकेशन देख लो कि तियानमेन है कहाँ पे। देखो, यहाँ पे हम जूम इन करते हैं Tiananmen Square. यहाँ पे अगर आप देखोगे तो बीजिंग में ये आपको देखने को मिलेगा Tiananmen Square. और यहीं पे एक बहुत ही बड़ा मैसेकेयर हमको देखने को मिला था, जहाँ पे हज़ारों लोगों की मृत्यु हुई थी। इसी सड़क पे चाइना की आर्मी ने जो है लोगों को टैंक से कुचल दिया था और करीब दस हज़ार लोगों की मौत हुई थी और करीब दस लाख प्रोटेस्टर थे यहाँ पे। और देखो, आज के दिन सिर्फ यहाँ नहीं, वर्ल्ड वाइड जो chinese लोग हैं वो यहाँ पे प्रोटेस्ट करते हैं। अगर आप देखोगे यूके में, तो यूके में भी जो है आपको प्रोटेस्ट देखने को मिलेंगे। बहुत सारे लोग जो है यहाँ पे chinese एम्बेसी के सामने प्रोटेस्ट कर रहे हैं इस मैसेकेयर को लेके। और इसके रिगार्डिंग आप आर्टिकल भी देख सकते हो। ये आर्टिकल स्लेट का है। Hong Kong bans annual Tiananmen vigil, threatens arrest for attendance. So basically यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि अगर Hong Kong में कोई भी लोग जो है यहाँ पे कोई रैली निकालता है तो उसको अरेस्ट कर लिया जाएगा। और अभी दो तीन लोगों को जो है अरेस्ट कर भी लिया गया है। वहीं पे इंडियन मीडिया भी इसको कवर कर रहा है, थियानमेन चौक नरसंहार। तो बत्तीस साल जो है हो चुके हैं इस मैसेकेयर को लेकर, लेकिन आज भी दुनिया इस मैसेकेयर को याद करती है, चाइना के इस नरसंहार को याद करती है। चाइना के डेटा के हिसाब से करीब दस हज़ार लोग की डेथ हुई थी, लेकिन अगर आप इसको ऑफिशियल देखोगे तो ऑफिशियल डेटा जो है यहाँ पे मौजूद नहीं है, क्योंकि आपको पता है चाइना से कोई भी न्यूज़ नहीं निकलती। कोविड नाइन्टीन में भी आपको सिर्फ चार हज़ार डेथ्स देखने को मिलेंगी ओवरऑल पूरी चाइना में, जिस देश में सबसे ज़्यादा आबादी हो जिस और जिस देश से कोविड नाइन्टीन शुरू हुआ हो, वहाँ पे सिर्फ चार हज़ार डेथ्स हमको देखने को मिल रही है। तो आप खुद सोच सकते हो कि चाइना जो है यहाँ पे एग्जैक्ट डेटा कभी नहीं बताता। और इस पे आपको ट्वीट भी देखने को मिलेगी। Hong Kong police have locked down Victoria Park, the traditional site for annual June four vigil commemorating China's 1989 Tiananmen Square crackdown. Hong Kong में एक्चुअल में आपको पुलिस देखने को मिलेगी चाइना की। यहाँ पे इन्होंने ये कहा है कि कोविड नाइन्टीन के कंसर्न को देखते हुए हमने यहाँ पे जो विक्टोरिया पार्क है उसको हमने बंद करके रखा हुआ है। लेकिन उसके पहले एक वीडियो देखो, आपको उसमें समझ में आ जाएगा कि विक्टोरिया पार्क को किस तरीके से जो है यहाँ पे लॉक करके रखा हुआ है।
और आज के समय कुछ इस तरीके की हालत आपको देखने को मिलेगी। आज के समय हांगकांग की जो अथॉरिटीज़ हैं, उनने करीब हज़ारों की संख्या में सोल्जर जो हैं, उनको डिप्लॉय किए हैं मतलब पुलिस फोर्स जो है डिप्लॉय किए हैं। और यहाँ पे बैन कर दिया है पूरी सिटी को। यहाँ पे उन्होंने ये कहा है कि 1989 का जो Tiananmen है मैसेकेयर को, उसको लेके कोई भी एनिवर्सरी नहीं होगी, कोई भी गैदरिंग यहाँ पे नहीं होगी। अगर हम पिछले तीस सालों से देखें तो पिछले तीन सालों से करीब हज़ारों की संख्या में जो है हांगकांग में लोग यहाँ पे इकट्ठे होते हैं। और इस नरसंहार को जून चार और जून पाँच के दो नरसंहार को जो है विक्टोरिया पार्क में कॉमरेट किया जाता है हर साल, क्योंकि इस दिन चाइना के जो बहुत सारे स्टूडेंट हैं Tiananmen Square में मारे गए थे। अब यहाँ पे कुछ क्वेश्चन भी आते हैं कि Tiananmen Square है क्या। देखो, Tiananmen Square जो है ना एक एंट्री पॉइंट है, क्योंकि अगर आप बीजिंग में देखोगे तो बीजिंग में जो चाइना की डायनेस्टी रही है उनके बहुत सारे पैलेस आपको देखने को मिलेंगे, और ये जो एंट्रेंस गेट है उसी को हम कहते हैं Tiananmen Square. अब इस पिक्चर को बहुत ध्यान से देखो, आपने अधिकतर जो है सड़कों पर टैंक्स देखे होंगे। टैंक्स जब उतरते हैं, जब कोई भी देश इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट करता है तब जो है वो यहाँ पे अपनी शक्ति का प्रदर्शन करता है। लेकिन आमतौर पे आपने बहुत ही कम जो है रोड पे टैंक्स देखे होंगे, और चाइना ने यही किया था 1989 में। बहुत ही मैसिव लेवल पे जो है टैंक्स डिप्लॉय कर दिए थे स्टूडेंट्स को मारने के लिए। अब ये स्टूडेंट यहाँ पे डेमोन्स्ट्रेशन कर क्यों रहे थे? देखो, स्टूडेंट का जो है यहाँ पे ये कहना था कि हमको एक प्रॉपर डेमोक्रेसी चाहिए, हमारे पास फ्री स्पीच होना चाहिए, हमको जो है फ्री प्रेस होना चाहिए चाइना में। और चार और पांच जून को जो लीडर हैं हुआ बोंग, और जो कम्युनिस्ट पार्टी है चाइना में उनके एक लीडर हुआ करते थे हुआ ये बोंग। अब लेकिन इनकी जो है डेथ हो जाती है हार्ट अटैक से, और ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। बेसिकली ये यहाँ पे डेमोक्रेसी पे बात करते हैं, ये यहाँ पे फ्री प्रेस पे बात करते हैं, यहाँ पे फ्री स्पीच पे बात करते हैं। अब आप बोलोगे इतनी बड़ी संख्या में टैंक्स को डिप्लॉय किए गए। देखो, पहली बात तो आपको समझना होगा कि उस समय सोवियत यूनियन के जो प्राइम मिनिस्टर थे मिखाइल गोर्बाचेव, सो बेसिकली इन्होंने जो है चाइना को विजिट किया था, मतलब ये उस दिन चाइना पे थे। लेकिन चाइना की सरकार ये चाहती थी कि इनको जो है Tiananmen Square हम लेके जाएं, लेकिन वहां लेके कैसे जाते? वहां पे करीब 10 लाख की संख्या में जो है लोग मौजूद थे, और जैसे जैसे लोगों को पता चलता जाता था कि यहाँ पे जो है प्रोटेस्ट हो रहे हैं Tiananmen Square पे, बहुत सारे लोग जो है जमा हुए। और यहाँ पे चाइना ने एक काम किया, जो सोवियत यूनियन के प्राइम मिनिस्टर थे उनका जो welcome है वो यहाँ पे उन्होंने एयरपोर्ट पे ही किया, और फिर उसके बाद सडनली जो है 4 जून को यहाँ पे आर्मी ने जो है फायरिंग स्टार्ट कर दी। अब किसने ये ऑर्डर दिया ये कुछ नहीं पता।
क्योंकि इस पे जो है कोई भी आर्टिकल नहीं है, कोई भी न्यूज़ नहीं है और यहाँ पे करीब दस हज़ार की संख्या में लोग मारे गए थे। लेकिन यहाँ पे स्टूडेंट ने भी इसको जो है रिटेलिएट किया और यहाँ पे स्टूडेंट ने जो व्हीकल्स हैं उनको जला दिए, जो टैंक्स हैं उनको जला दिए, लेकिन फिर भी करीब दस लाख लोगों में आप समझ सकते हो कि दस हज़ार लोगों की मृत्यु नहीं होगी, ये आंकड़ा करीब एक दो लाख से ज़्यादा ही का होगा। और इसी को लेके चार और पाँच जून को पूरे देश भर में जो लोग हैं, बेसिकली जो चाइना के लोग हैं, वो यहाँ पे कॉमरेड करते हैं, उनको जो है श्रद्धांजलि देते हैं। और आज के समय आप देखो यहाँ पे यूके में जो थाउज़ेंड ऑफ़ प्रोटेस्टर है वो chinese एम्बेसी के सामने आपको देखने को मिलेंगे लंदन में। सो बेसिकली Tiananmen Square का जो मैसेकेयर है ये लोग सालों साल नहीं भूलेंगे। जैसे भारत के जो लोग हैं जनरल डायर को कभी नहीं भूल सकते। 1919 में जलियांवाला मैसेकेयर हमको देखने को मिला था, जहाँ कई हज़ारों लाखों लोगों की जो है जान गई थी। जैसे उसका भी एक्चुअल डाटा हमारे पास नहीं है, वैसे ही वैसे ही चाइना के इस नरसंहार का, इस मैसेकेयर का हमारे पास कोई भी डाटा नहीं है। सो एट लास्ट ये था अंत इस वीडियो का। सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।